नमस्कार, आप देख रहे हैं Pragati Media. दिल्ली में जामिया इलाके में तीन बार फायरिंग की घटना से हंगामा मचा हुआ है। तीस जनवरी को जामिया नगर में एक युवक द्वारा पिस्तौल लहराने और फायरिंग की घटना में दिल्ली पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है। सोमवार को पुलिस ने एक अजित नाम के युवक को गिरफ्तार किया है। युवक पर आरोप है कि उसने ही जामिया में बंदूक चलाने वाले युवक को हथियार सप्लाई किया था। गौरतलब है कि रविवार की मध्यरात्रि jamia millia islamia विश्वविद्यालय के गेट नंबर पाँच के पास स्कूटी सवार दो संदिग्ध युवकों ने फायरिंग की थी। यह जामिया इलाके में गोलीबारी की तीसरा मामला था। इस घटना के बाद सीए प्रदर्शनकारियों और जामिया छात्रों का गुस्सा पुलिस पर टूट पड़ा और आधी रात को ही लोगों ने प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। बता दें, तीस जनवरी की घटना को भी एक युवक बंदूक लेकर सीए प्रदर्शनकारियों के करीब पहुंच गया था, जैसा कि आपको पहले की वीडियो में आप देख चुके होंगे। इस दौरान उसने प्रदर्शनकारियों को धमकी दी और फायरिंग कर दी थी। इस हादसे में जामिया का एक छात्र घायल हो गया। इस घटना के दो दिन बाद ही शाहीन बाग में एक युवक द्वारा फायरिंग का मामला सामने आया था। बता दें कि jamia millia islamia विश्वविद्यालय के पास रविवार रात की गई गोलीबारी पर एस ओ एस जी किशन रेड्डी की बयान आया था। उन्होंने कहा कि ऐसी चीजें नहीं होनी चाहिए, हथियार रखने और ऐसी हरकत करने वालों को सजा जरूर मिलनी चाहिए। सरकार इस पर सख्त कार्रवाई करेगी। आपको बता दें कि रविवार देर रात गोली करीब साढ़े ग्यारह बजे नागरिकता संशोधन कानून और एन आई सी के विरोध में जामिया के गेट नंबर सात पर धरना पर बैठे आंदोलनकारियों में उस वक्त अफरा मच गई जब गेट नंबर पाँच पर गोली चलने की आवाज सुनाई दी थी। इस हादसे के बाद में पूरे देश में एक हलचल मच गई और सीए के विरोध विरोध कर रहे प्रदर्शनकारियों पर भी एक इसका जोरदार झटका पड़ा। धन्यवाद।